Hello and welcome to techinfoyt. तो प्रीवियस वीडियो में हमने टेम्पलेट इंजन का एग्जांपल देखा था और उसके अंदर हमने पर्क को यूज़ किया था। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर mongodb database से कनेक्शन देखेंगे, कैसे हम कनेक्शन स्टैब्लिश कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि लेटेस्ट वीडियो की notification आपको मिलती रहे। और साथ ही में यूजफुल लगते हैं ट्यूटोरियल्स तो अपने दोस्तों के साथ इसे ज़रूर शेयर करें। तो mongodb database use करने के लिए सबसे पहले हमको उसको डाउनलोड करना पड़ेगा। अब देखिए mongodb database दो टाइप से आपको मिल जाता है। एक तो आप लोकली अपने सिस्टम में यूज़ कर सकते हैं या फिर आप उसको एज अ क्लाउड भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे आप जाएंगे mongodb.com तो आपको कुछ इस तरीके से इसका इंटरफेस देखने मिलेगा। अब यहाँ पर अगर आप प्रोडक्ट्स पर क्लिक करेंगे तो देखिए बहुत सारे इसके प्रोडक्ट्स हैं। मोस्टली हम यहाँ पर एटलास यानी कि क्लाउड डेटाबेस यूज़ कर सकते हैं या फिर आप जो है कम्युनिटी सर्वर भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो मैं इस ट्यूटोरियल में जो है कम्युनिटी सर्वर का यूज़ करूंगा। तो आप क्या करें, इसको डाउनलोड करके रखें और मैं एटलास भी आपको एक बार बता दूंगा कैसे आप यूज़ कर सकते हैं। देखिए कम्युनिटी सर्वर पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप अपने ऑपरेटिंग सिस्टम के अकॉर्डिंग इसको डाउनलोड कर सकते हैं। लेटेस्ट वर्जन जो है अभी सिक्स का चल रहा है, तो यहाँ से आप इसको डाउनलोड करके लोकली यूज़ कर सकते हैं। मेरे पास ऑलरेडी इंस्टॉल है और मेक श्योर जैसे आप लोकली इसको इंस्टॉल करें ना, एक बार टास्क मैनेजर में ज़रूर चेक करें कि वो रन है या नहीं। जैसे कि मैं यहाँ पे चेक कर लेता हूँ, नीचे थोड़ा सा स्क्रॉल करें तो आपको यहीं पे कहीं दिख जाएगा। ये रहा देखिए mongodb database server. और मेक श्योर यहाँ पे अगर आप सर्विसेज पे क्लिक करेंगे तो ये जो है सर्विस इसकी रन होनी चाहिए। कभी कभार क्या होता है, आप लोकली इंस्टॉल करेंगे ना तो mongodb का कुछ एरर आपको दे सकता है अगर वो रन नहीं है तो। तो उसके लिए आप क्या करें, यहाँ से सर्च करें mongodb, नीचे स्क्रॉल करें, देखिए यहाँ पे mongodb और ये रनिंग है। अगर ये स्टॉप दिखा रहा है तो आप इस राइट क्लिक करिए और यहाँ से इसको रीस्टार्ट कर लीजिए। ये हो गई लोकल की बात। अगर आप क्लाउड डेटाबेस यूज़ कर रहे हैं ना तो फिर आपको क्लाउड की यहाँ पर कनेक्शन स्ट्रिंग लगेंगी। तो मैं आप क्लाउड भी बता देता हूँ आपको। आपको क्या करना है, क्लाउड के लिए जो है एटलास पे जाना है और वहाँ पर जो है लॉगिन करना है। जैसे मेरे पास ऑलरेडी लॉगिन है, देखिए कुछ इस तरीके से इसका डैशबोर्ड आपको देखने मिलेगा। आप चाहे तो न्यू क्लस्टर क्रिएट कर सकते हैं, मेरे पास ऑलरेडी है। देखिए यहाँ पे आपको क्रिएट पर क्लिक करना है। इंटरफेस थोड़ा आगे पीछे हो सकता है, डिपेंड करता है कि आप इस वीडियो को कब देख रहे हैं। तो फिलहाल में कुछ इस तरीके से इंटरफेस है और यहाँ पर आपको क्या करना है, शेयर्ड पर क्लिक करना है, क्योंकि शेयर्ड का क्लस्टर जो है पाँच सौ बारह एम बी तक आपको फ्री में मिल जाता है, आप इसका यूज़ कर सकते हैं। और बाकी सारी डिटेल आप डिफ़ॉल्ट भी रख सकते हैं। देखिए मेरे तो मेरे केस में यहाँ पर मुंबई नज़दीक है, आपके केस में जो भी नियरेस्ट सर्वर रहेगा तो वो यहाँ पर ऑटोमेटिकली गेट कर लेंगे, या फिर आप मैनुअल भी सेलेक्ट कर सकते हैं। ये बेसिक है बहुत, I hope आपको इजीली समझ में आ जाएगा और आप खुद से भी इसको कर सकते हैं। तो यहाँ पे क्रिएट क्लस्टर पे क्लिक कर दीजिए और आपका क्लस्टर क्रिएट हो जाएगा। मेरे पास ऑलरेडी है तो मैं फिर से जो है क्लस्टर क्रिएट नहीं करूंगा और मैं जो है लोकल डेटाबेस का यहाँ पे यूज़ करने वाला हूँ। तो यहाँ पे आपको करना है कनेक्ट पे क्लिक। कनेक्ट के बाद में आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए कनेक्ट यूजिंग mongodb compass. तो कॉम्पास क्या है, एक जीयूआई टूल है जिसमें हम डेटाबेस को चेक कर सकते हैं। अगर आपके पास इंस्टॉल है तो आप डायरेक्टली जो है सेकंड वाला ऑप्शन क्लिक करें, I have mongodb Compass. अगर नहीं है तो आप इस पर क्लिक करें और सबसे पहले mongodb को इंस्टॉल कर दें। mongodb Compass को जो है इंस्टॉल कर लें। यहाँ से ऑपरेटिंग सिस्टम पहले सेलेक्ट करें। अब मेरे पास ऑलरेडी इंस्टॉल है तो मैं यहाँ पर सेकंड वाला ऑप्शन क्लिक करूँगा और देखिए यहाँ पे हमको कनेक्शन स्ट्रिंग मिलती है। तो इसका यूज़ करके हम mongodb database को यानी क्लाउड डेटाबेस को कनेक्ट कर सकते हैं हमारी नोड की एप्लीकेशन के साथ में। तो ये कनेक्शन स्ट्रिंग को आप कॉपी कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे यूज़र नेम है और यहाँ पर पासवर्ड है। तो आपका जो भी यूज़र नेम और पासवर्ड रहेगा वो आपको यहाँ पर इसको कट करके ऐड करना पड़ेगा। लोकल डेटाबेस यूज़ करेंगे तो ये सारी चीज़ें की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और लास्ट में देखिए यहाँ पे डेटाबेस का नाम टेस्ट है तो इसको आप कट करके अपने डेटाबेस का नाम लिख सकते हैं। सो I hope यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। तो मैं इसको क्लोज कर देता हूँ क्योंकि हम लोकल डेटाबेस यहाँ पर देखने वाले हैं। तो चलते हैं विजुअल स्टूडियो कोड में और पग की फाइल को मैं क्लोज कर देता हूँ। इसी तरीके से कंट्रोलर को भी कट कर देते हैं। अभी इसका काम नहीं है, सिंपल हम एक कनेक्शन देखेंगे। अब थोड़ा सा एमवीसी पैटर्न पर काम करेंगे और एक और फोल्डर हम रूट में क्रिएट करेंगे और इसका नाम हम रखते हैं कॉन्फ़िग। तो कॉन्फ़िगरेशन से रिलेटेड सारी फाइल्स हम इसके अंदर जो है रख सकते हैं। इसके अंदर हम क्या करेंगे, एक न्यू फाइल क्रिएट करेंगे। इसका नाम मैं रखता हूँ db.js, या फिर आप लिख सकते हैं db connection, connection db। मैं शॉर्टकट में db.js ही रखता हूँ, आपको भी अच्छे से समझ में आएगा। अब इसके अंदर हमको क्या करना है, सबसे पहले जो है mongodb के मॉड्यूल को इंपोर्ट करना है। और साथ ही में आप क्या कर सकते हैं, अच्छे से हैंडल करने के लिए mongodb को एक और पैकेज हमको मिलता है mongoose का। तो mongoose से हमारा काम जो है काफ़ी आसान हो जाता है। आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जा सकते हैं mongoosejs.com और इसका जो है डॉक्यूमेंटेशन आप देख सकते हैं कैसे इसको सेटअप करना है। और देखिए यहाँ पे इसका कनेक्शन स्ट्रिंग भी देख लीजिए, लोकल होस्ट से इसने भी कनेक्ट किया हुआ है, तो इसका हम यूज़ कर सकते हैं। तो mongoose क्या करता है, mongodb को बहुत अच्छी तरीके से हैंडल कर सकता है और हमको प्री डिफाइंड फंक्शंस मिलते हैं जिसका इस्तेमाल करके हम एक अच्छा स्कीमा क्रिएट कर सकते हैं और क्यूरीज को जो है अच्छे से फेच करा सकते हैं। हम डायरेक्टली भी mongodb का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन वो थोड़ा कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है। mongoose की मदद से हमारा काम जो है काफ़ी आसान हो जाता है। तो आप भी क्या करें, mongoose package को इंस्टॉल करें। तो इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले जाना है टर्मिनल पे, चलते विजुअल स्टूडियो कोड में और यहाँ से हम क्या करते हैं, टर्मिनल ओपन कर लेते हैं। और इसका थोड़ा सा यूआई भी चेंज हो चुका है विजुअल स्टूडियो कोड का अभी अपडेट में। npm i और mongoose आपको लिखना है। मेक श्योर देखिए डबल ओ है, आप इसका डॉक्यूमेंटेशन भी फॉलो कर सकते हैं। चलते हैं वापस और इसको इंस्टॉल कर देते हैं npm i mongoose। तो यहाँ पे हमारा mongoose का पैकेज जो है इंस्टॉल हो चुका है। मैं टर्मिनल क्लोज कर देता हूँ। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर mongoose को इंपोर्ट करेंगे। Const mongoose equal to require of mongoose। इसी तरीके से हमको क्या करना है, कलर्स के पैकेज को भी ऐड करना है कॉन्स्ट, ताकि हम कंसोल के मैसेज को जो है कलरफुल शो करेंगे। तो const colours equal to require of colours. और इसके बाद में हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक फंक्शन क्रिएट करेंगे। फंक्शन क्यों क्रिएट कर रहे हैं हम, ताकि जो है कनेक्ट कर पाए mongodb database से। तो आप इस फंक्शन का नाम कुछ भी रख सकते हैं। हम क्या करेंगे, लिखेंगे const connect db कुछ इस तरीके से हमने फंक्शन का नाम लिखा और हम इसको एरो फंक्शन बना देंगे। तो यहाँ पर ये एरो फंक्शन हमारा हो चुका है और साथ ही में इसको एक्सपोर्ट कर देंगे। So module dot exports equal to connect D B. तो अब इसको हम कहीं पर भी यूज़ कर सकते हैं। इसके अंदर हमको क्या करना है, प्रॉमिस को हैंडल करना है। प्रॉमिस को क्यों हैंडल करना है, देखिए हम सर्वर पे जो है एक सर्वर से दूसरे सर्वर पे कनेक्ट कर रहे हैं, तो नेटवर्क रिक्वेस्ट हम यहाँ पर भेज रहे हैं, तो उसको आने में यानी उसके रिस्पॉन्स को हैंडल करने के लिए हम क्या करते हैं, प्रॉमिसेस का या फिर एसिंक अवेट का जो है सिंटैक्स यूज़ करते हैं। तो इसके बारे में और डिटेल में आप गूगल करके चेक कर सकते हैं, काफ़ी अच्छे आर्टिकल्स आपको मिल जाएंगे, तो उसको ज़रूर रीड करें। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, इस फंक्शन को एसिंक बनाना है। सबसे पहले आप चाहे तो प्रॉमिसेस का यूज़ कर सकते हैं, देन चेन ब्लॉक, लेकिन बेटर वे है आप एसिंक अवेट का यूज़ करें, अच्छे से एरर आप इसमें हैंडल कर पाएंगे। और वो कैसे कर पाएंगे उसके लिए हम क्या करते हैं, ट्राई कैच ब्लॉक का यूज़ करते हैं। ट्राई के अंदर हमारे पास क्यूरी रहेंगी और कैच में हम एरर को कैच कर सकते हैं। तो मैं लिखता हूँ console dot log of error, जो भी एरर है वो हम एज इट इज कंसोल पे प्रिंट करा देंगे। और मैं क्या करता हूँ, डायरेक्टली जो है बैकटिक का यूज़ कर लेता हूँ और कस्टम मैसेज भी ऐड कर दूंगा mongodb एरर। और टेम्पलेट लिटरल में हम क्या करेंगे, जो भी एरर है उसके अंदर जो भी मैसेज आ रहा है उसको प्रिंट करा देंगे। साथ ही में मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे डॉट का सिंटैक्स यूज़ करूंगा और बैकग्राउंड जो है इसका रेड कर दूंगा। और साथ ही में जब भी आपके पास एरर आए तो आप पूरी एप्लीकेशन को जो है टर्मिनेट भी कर सकते हैं। उसके लिए आपको लिखना पड़ता है process dot exit of one, यानी कि ये फेलियर के साथ में एप्लीकेशन को क्रैश कर देगा। अगर आप एग्जिट नहीं होंगे तो फिर वहां पर वो ऐसी ब्लैंक शो करता रहेगा। फिर से हमको जो है कंट्रोल सी की मदद से जो है इसको क्लोज करना पड़ेगा और फिर से जो है एप्लीकेशन को रन करना पड़ेगा। तो ट्राई में हम क्या करेंगे, सबसे पहले जो है एक वेरिएबल बनाएंगे कॉन के नाम से, जो कि रहेगा कनेक्शन के लिए, और उसके अंदर हमको क्या करना है, अवेट करना है। अवेट किस चीज़ का करेंगे हम, यार इक्वल का साइन भूल चुके हैं, देखिए const con await, await for mongoose के अंदर हमारे पास एक कनेक्ट मेथड रहता है, mongoose डॉट कनेक्ट। कनेक्ट कहाँ पर करना है हमको, हमारे लोकल होस्ट पे। तो यहाँ पे आप लिखेंगे connection string mongodb colon slash slash local host colon two seven zero one seven और उसके बाद में डेटाबेस का नाम, जैसे कि मैं यहाँ पे लिखता हूँ node js या express js कर देता हूँ मैं, express js। तो यहाँ पे हमने कनेक्शन स्ट्रिंग जो है ऐड कर दिया। अब ये लोकल होस्ट के लिए। अब अगर आप क्लाउड का यूज़ करेंगे ना तो वहाँ पे आपको मैंने बताया ना एस आर बी, आप यहाँ पर कॉपी पेस्ट कर सकते हैं और उसका यूज़ कर सकते हैं। इतना लिख के मैं क्या करता हूँ, इसको सेव कर लेता हूँ। अब ये फाइल हमारी कनेक्शन के लिए रेडी है। अब इसको हमको सिर्फ कॉल करना है सर्वर डॉट जे एस की फाइल में। तो चलते हैं टॉप पर और इसको इंपोर्ट कर देंगे। तो इंपोर्ट का शॉर्टकट है कि आप डायरेक्टली जो है कॉल कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे mongodb फंक्शन को कॉल कर देता हूँ, तो मैंने कमेंट लिखा और यहाँ पे मैं लिखता हूँ कनेक्ट डीबी। देखिए यहाँ पे ऑप्शन शो कर रहा है, इस पर क्लिक करूंगा, फाइल भी ऑटो इंपोर्ट हो जाएंगी। सिंपली आप इसको कॉल कर दे तो यहाँ पर फंक्शन कॉल हो जाएगा। सेव कर लेते हैं इसको, वापस चलते हैं टर्मिनल पर।
और एप्लीकेशन को हम रन करा देंगे। थोड़ा सा ऊपर कर लेता हूँ मैं। अब कंसोल में हमको मैसेज शो होना चाहिए। अगर सक्सेसफुल कनेक्शन स्टैब्लिश होगा तो सक्सेस का मैसेज आएगा। देखिए सक्सेस का मैसेज तो हमने प्रिंट नहीं कराया ना अभी, सिंपल इसका कनेक्शन स्टैब्लिश किया और सक्सेस पे हमने कोई भी मैसेज प्रिंट नहीं कराया। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे भी एक कंसोल डॉट लॉग स्टेटमेंट लिख लेंगे। बैकटिक, बैकटिक के अंदर आप कोई भी मैसेज ऐड कर सकते हैं, जैसे कि कनेक्टेड टू mongodb। और उसके बाद में आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे चेक कर सकते हैं कि कौन सा डेटाबेस कनेक्ट हुआ है। यानी कि अगर आप क्लाउड यूज़ कर रहे हैं, एटलास यूज़ कर रहे हैं तो उसको भी आप प्रिंट करा सकते हैं, और लोकल यूज़ कर रहे हैं तो उसको भी आप प्रिंट करा सकते हैं। कैसे, देखिए कनेक्शन का हमने एक वेरिएबल बनाया था, उसके अंदर हमारे पास मिलता है कनेक्शन का एक ऑब्जेक्ट और उसके अंदर हमको मिलता है होस्ट। तो होस्ट क्या करेगा, जो भी अगर लोकल होस्ट है तो लोकल शो करेगा, और एटलास यूज़ कर रहे हैं तो क्लाउड का होस्ट वहाँ पर शो करेगा। और उसके बाद में हम इसका बैकग्राउंड चेंज कर लेंगे, तो बीजी हम कर देते हैं इसका ग्रीन, सेव करते हैं और I think आपको दिखाई दे रहा है। देखिए यहाँ पर कुछ इस तरीके से हमने ये लिखा, मैं इसको थोड़ा सा मिनिमाइज कर देता हूँ। ये वाली लाइन हमने अभी ऐड की, यानी कंसोल डॉट लॉग स्टेटमेंट। अब यहाँ पे हम क्या करते हैं, रन करते हैं एप्लीकेशन को, npm run server। तो अब ये मैसेज हमको शो होना चाहिए। तो देखिए सक्सेसफुली हमारा डेटाबेस जो है कनेक्ट हो चुका है mongodb लोकल होस्ट पे। अगर आप सर्वर साइड यानी क्लाउड डेटाबेस यूज़ कर रहे हैं तो यहाँ पे क्लाउड का एसआरवी शो करेगा और क्लस्टर करके कुछ शो करता है। अभी हम लोकल होस्ट देख रहे हैं तो यहाँ पे लोकल होस्ट इसने बता दिया। तो सक्सेसफुली हमारा mongodb से कनेक्शन स्टैब्लिश हो चुका है। अब हम क्या कर सकते हैं, क्रड ऑपरेशन कर सकते हैं, डेटाबेस में कोई भी वैल्यूज को स्टोर करा सकते हैं, एडिट, अपडेट, डिलीट, तो सारा का सारा हम क्रड ऑपरेशन कर सकते हैं डेटाबेस में। तो I hope यहाँ तक आप कंप्लीट करके रखेंगे। क्रड ऑपरेशन हम नेक्स्ट वीडियो में देख लेंगे। और क्रड ऑपरेशन आपको कैसा चाहिए, एक ही वीडियो में चाहिए या सेपरेट सबके लिए चाहिए, क्रिएट, अपडेट, रीड, डिलीट के लिए, तो आप नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। फिर उसके अकॉर्डिंग हम जो है एक कंप्लीट वीडियो बना देंगे। तो I hope यहाँ तक आप इसको कंप्लीट करके रखेंगे। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।